एक छोटा सा सवाल है कि मेरे इतने परसेंट नंबर है, kya mera नंबर पहली Merit में आ जाएगा, क्या मेरी दूसरी Merit में आ जाएगा, kya mera admission ho jaayega, इन सब के बारे में इसी वीडियो में क्लियर कर लेंगे। सबसे पहली चीज़, हमसे जो कमेंट पूछ कमेंट में बच्चे सवाल पूछते हैं कि मेरे इतने परसेंट नंबर है, क्या मेरा इस Merit में नंबर आ जाएगा, इस सवाल का जवाब हम नहीं दे पाते क्योंकि इसका जो जवाब है वो इतना डिफ़िकल्ट है कि बस एक तरीके से इसे अब कुछ कह नहीं सकते। हम आपको इसका कॉन्सेप्ट समझाते हैं, आप खुद से समझ जाओगे कि क्या चीज़ है ये। अभी इन चीज़ों के बारे में हम पिछला रिकॉर्ड देख के भी नहीं बता सकते। जैसे कि आपको तैयारी करनी किसी एग्ज़ाम पेपर की, तो हम देखते हैं ना कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, तो पिछले साल जैसे क्वेश्चन पेपर आएंगे इस बार भी आ जाएंगे, तो ऐसी चीज़ ऐसी नहीं होता है। अभी हम थोड़ा सा आपको क्लियर करेंगे। अभी Merit लगने का प्रोसेस होता क्या है। सबसे पहली चीज़, अगर आप मान के चलो आपने कोई कोचिंग सेंटर खोला और उस कोचिंग सेंटर में दस सीट अवेलेबल हैं, तो आपने क्या काम किया, आपने बोला कि हम भाई दस बच्चों को लेंगे, जो बच्चे पढ़ने में इंटेलिजेंट हैं उन दस बच्चों को लेंगे और उनसे हम कोई फ़ीस नहीं लेने के, बस ये देखेंगे कि उनके नंबर ज़्यादा हैं। तो आप क्या करेंगे, एक महीने का आपके पास टाइम है, आप अपना यहाँ पे दस बारहवीं की मार्कशीट दे दो, जिसके नंबर ज़्यादा होंगे उन्हें हम लेंगे। अब सीट कितनी अवेलेबल है इंस्टीट्यूट में, आपको दस दस बच्चे लेने हैं, नंबर ज़्यादा जिसके हैं तो वो वो बच्चे जो हैं लिए जाएंगे। अब उनमें से एक बच्चा आपसे पूछ रहा है, आपको तो नहीं पता कि मार्कशीट में किस किस ने मार्कशीट जमा करी है, सौ बच्चे उन्हें मार्कशीट जमा कर दिए, तो एक बार आपसे, आप ही का इंस्टीट्यूट है, आप ही के वहाँ पे मार्कशीट इकट्ठा है, तो आपसे पूछ रहा है जिसके परसेंट सिक्सटी एट परसेंट है कि सर जी मेरा number aa jaayega क्या, क्या मैं भी आपके यहाँ क्लास कर सकता हूँ? तो सर क्या जवाब दे सकते हैं बताओ उसे। सर को क्या पता कि कितने बच्चे ऐसे हैं किसके सौ परसेंट हैं, कितने बच्चे ऐसे हैं जिसके नाइन्टी एट परसेंट है, किसके कितने बच्चे ऐसे हैं जिसके नाइन्टी नाइन परसेंट हैं। तो सर जब क्या करेंगे, उन सारी की सारी जितनी सौ मार्कशीट आई हैं उनका डेटा लिखेंगे, नाम, पापा का नाम और उनकी percentage, और जब उन्हें सॉर्ट आउट करके लगाएंगे कि सबसे पहले सबसे ज़्यादा वाली percentage, उसके बाद उसके कम वाली percentage, उसके बाद उसके पर कम वाली percentage, तब सर को पता चलेगा कि Merit कितने पे लगी है। Merit कितने पे लगी है का मतलब है जो सबसे ऊपर के दस नंबर हैं वो कितने पर ख़त्म हो गए हैं। मान के चलो सौ परसेंट जिनके नंबर हैं दसवीं में, बारहवीं में सॉरी, तो वो तो हैं आपके पाँच बच्चे, दो दो बच्चे मान लो सौ परसेंट वाले, अब तीन बच्चे हैं निन्यानवे परसेंट वाले, तो कितने हो गए, सौ परसेंट वाले दो हैं, निन्यानवे वाले तीन हैं, पाँच बच्चे हो गए। अब अगले छियानवे परसेंट, मतलब फिर सत्ता अट्ठानवे परसेंट किसी के नहीं है, सत्तानवे परसेंट नहीं किसी के, छियानवे परसेंट के आपके पाँच बच्चे हैं, तो कितने में Merit लग गई, पचानवे पे Merit लग गई। अगर पचानवे वाले पाँच बच्चे हैं तो बाकी निन्यानवे वाले हंड्रेड वाले हो गए, निन्यानवे वाले हो गए, पचानवे वाले पाँच हो गए तो पचानवे पे Merit लग गई। लेकिन मान के चलो सौ वाले दो हैं और आपके निन्यानवे वाले तीन बच्चे हैं तो पाँच तो ले लिए। अब अट्ठानवे से लेके और आपका अड़तीस परसेंट तक कोई भी बच्चा नहीं है और अड़तीस परसेंट वाले एक बच्चा है और सैंतीस परसेंट वाले चार बच्चे हैं, तो कितने पे लग गई Merit? सैंतीस पे लग गई, क्योंकि उन्हें हाईएस्ट टेन लेने थे। अब ऐसे ही सेम आपकी यूनिवर्सिटी में होता है। यूनिवर्सिटी में जो आपकी सीट होती है, मान के चलो सौ सीट हैं, सौ सीट में आपको उन्हें ये चीज़ होती है कि पहले हम बीस सीट पे लेंगे बच्चे, फिर हम बीस सीट पे दूसरी में लेंगे, फिर बीस सीट पे हम तीसरी में लेंगे, बीस सीट पे हम चौथी में लेंगे, और उसके बाद जितने बच जाएंगे बच्चे उनके उन्हें हम मिसलेनियस जो है फॉर्म निकाल के जितनी सीट अवेलेबल है उनको देंगे। अभी first merit अगर किसी बच्चे की लगती है, मतलब किसी कॉलेज first merit लगाता है तो उसमें बीस बच्चे उन्हें लेने हैं, तो बीस बच्चे मतलब सीट कॉलेज में सीट ज़्यादा भी होती हैं, हम तो सौ का बस एग्जांपल ले रहे हैं। अब मान के चलो कॉलेज में सौ सीट हैं तो बीस बच्चों को लेना है। अब बीस में से पंद्रह बच्चों ने admission के लिए अप्लाई कर दिया, तो वहाँ पे पाँच बच्चे ने अब admission के लिए अप्लाई नहीं किया, उन्हें पता नहीं चल पाया या उन्होंने admission उसमें लेना ही नहीं है, या फिर कोई और यूनिवर्सिटी चूज़ कर ली, या फिर उसके घर वालों ने बोला कि आप कंपटीशन कर लो, बीए में क्या रखा, बीए मत करो। तो वैसे बच्चे वहाँ से निकल जाते हैं, उन उनका एक मौका दिया जाता है सेकंड Merit में, उनको फिर से नंबर आता है उनका सेकंड Merit में कि आप लो, मतलब पंद्रह बच्चे तो हो गए फर्स्ट first Merit में, अब सेकंड Merit में पाँच वो हो जाएंगे और बीस ही हो जाएंगे, पच्चीस बच्चे की Merit लग जाएगी। अगर वो फिर भी नहीं आए पंद्रह बच्चे, फिर तीसरी Merit lagegi, उन पिछले बच्चों को इकट्ठा करते रहेंगे और फिर जब मान के चार Merit लग गई, तीन का लग जाती है, चार भी लग जाती है, तो फिर निकलता है एक ब्लैंक फॉर्म। आपको कॉलेज में जो कितनी सीट अवेलेबल है किस कॉलेज में, वो सीट लिखी रहती है, उसी के अकॉर्डिंग आपका ब्लैंक फॉर्म निकलता है। उस ब्लैंक फॉर्म में कॉलेज का नाम नहीं रहता। आप कोई सी भी क्लास हो, कितने भी आपके percentage हो, आप उसको भर के देना होता है कॉलेज में। कॉलेज वाले उसके हिसाब से percentage सॉर्ट आउट करके, मान के चलो किसी कॉलेज में दस सीट हैं, किसी कॉलेज में बीस सीट हैं, किसी कॉलेज में दो सीट हैं, तो आप वो ब्लैंक फॉर्म तीनों कॉलेज में जमा कर सकते हो। तीन प्रिंट आउट निकलवा के कॉलेज अपने नाम से, कॉलेज अपने आप खुद से छांट के और कोर्स खुद से छांट के आप जमा कर सकते हो। फिर आप जब उनकी Merit lagegi, वो भी Merit लगाते हैं, फिर जब उनकी Merit lagegi तो जाके देख पाओगे कि कौन से कॉलेज में आपका नंबर आया है। तो इस तरीके से होता है। तो ये जब आप लोग कमेंट में सवाल पूछते हो कि सर मेरे साठ परसेंट है, मेरे पचास परसेंट है। अगर हम आज की कंडीशन की बात करें, आपको पता है रिज़ल्ट दसवीं का बहुत सही आया है। अगर हम एवरेज लगा के देखें तो अस्सी परसेंट का एवरेज है। अगर बीए में आपके पिचासी परसेंट है तो नंबर हैं आने के। अगर आपके अस्सी परसेंट नंबर हैं तो सेकंड Merit में चांस है आने के, क्योंकि बारहवीं क्लास का रिज़ल्ट इतना अच्छा दिया है कि बस आपने देखे होंगे जो मीम वगैरह बने हैं उन पर कि जिनको रिज़ल्ट की spelling R I J E L T लिखते हैं, उनके भी अस्सी परसेंट नंबर आए हैं। कुछ इस तरीके से मीम बने हैं तो उनके भी अस्सी परसेंट नंबर आए हैं। तो इस बार जो मार्क्स आए हैं वो अच्छे आए हैं। तो अगर आपने चार साल पहले बारहवीं करी थी और अब करना चाह रहे हो, मतलब उस टाइम पे आपके पैंसठ परसेंट या साठ परसेंट थे और अब आप करना चाह रहे हो बीए वगैरह, तो चांसेस थोड़े कम बनेंगे सरकारी कॉलेज या फिर अच्छे कॉलेज के, क्योंकि वहाँ पे हर बच्चा जाने की कोशिश करेगा और लगभग अस्सी परसेंट पिचासी परसेंट एवरेज आए हैं, अच्छे नंबर आए हैं, तो पहले उन्हें ही सीट मिलेगी और वही सीट भरेंगे, ठीक है। तो बाकी एक तरीके से सट्टा है ये, और किसका कितने नंबर आ जाए कोई कुछ कह नहीं सकता, ठीक है ना, और अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। आपको हमने एग्जांपल के तौर पर बता ही दिया कि किस तरीके से ये यहाँ पे सिलेक्शन होता है, किस तरीके से आपको सेलेक्ट किया जाएगा। खुद किस टीचर को भी नहीं पता कि कितने पे Merit लग जाएगी। वो जब डेटा देखते हैं और सब चीज़ें क्लियर होने होने लगती है धीरे धीरे, तब जाकर उन्हें पता चलता है, ठीक है। फर्स्ट first Merit मान के चलो आपकी नब्बे पे लग गई, तो अंदाज़ा लगाओ कि जो सेकंड Merit है उसमें तीन परसेंट या चार परसेंट का ही अंतर रहेगा। अब सेकंड Merit जब लग जाती है, मान के चलो दस दस परसेंट का नंबर हो गया, तो थर्ड थर्ड Merit में भी आइडिया लग जाता है कि इसमें भी थोड़ा सा ऐसे ही छः सात परसेंट का तो अंतर होगा ही, ठीक है। तो इस तरीके से है, जिस तरीके से बाल्टी भरती है, नीचे से थोड़ी सी आ, वैसी होती है श्रिंक टाइप और ऊपर से चौड़ी होती है, तो जब पानी डालते हैं तो पहले जल्दी जल्दी भरता है, फिर धीरे धीरे भरने लगता है। तो Merit का ऐसा ही नंबर होता है, थोड़ा उल्टा होता है, क्योंकि जो सौ परसेंट वाले नंबर वाले बच्चे होते हैं वो थोड़े कम होते हैं और जो तीस चालीस परसेंट वाले तो ज़्यादा होते हैं। तो शुरू में जो है जल्दी जल्दी बढ़ता है कि सौ जिस शुरू में लग गई आपकी पिचासी, बहुत ज़्यादा कम बच्चे होते हैं जो ऊपर वाले होते हैं, उसके बाद आपका थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा ले लिए, मतलब कम ले लिए, कम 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 Merit लगेगी, कम कम, क्योंकि एक परसेंट ही लगने पे दस बच्चे आ जाएंगे, बीस बच्चे आ जाएंगे, उस टाइप से आप समझ रहे होंगे हम क्या बता रहे हैं। तो बस यही अपडेट थी इस वीडियो में। आशा ऐसा है कि जब कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछते हो तो हम थोड़े कंफ्यूज रहते हैं कि क्या बताएं। यही चीज़ हम वहाँ पे लिखते हैं कि अगर आपके कॉलेज में मतलब इतने बच्चे हैं और उसी पे डिपेंड करता है कि कितने बच्चों ने फॉर्म भरा है, कितने उनके नंबर हैं, ठीक है। तो ये वीडियो है जिसमें हमने टोटल कंप्लेन इसे एक्सप्लेन कर दिया है कि कैसे कैसे क्या क्या होना चाहिए, क्या क्या होता है, क्या प्रोसीजर होता है।
हमें उम्मीद है कि आप इस चीज़ को समझे होंगे और अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ थोड़ी बहुत अपडेट बाकी सबको बतानी है जो हम इस वीडियो में नहीं बता पाए या फिर हमें हमारे ध्यान नहीं रही, तो कमेंट सेक्शन में लिख देना। हम उसे अगर हमें सही लगा कमेंट और सभी को जानने के लिए सही हुआ तो उसे हम पिन कर देंगे, जिससे बाकी लोगों को भी उसके बारे में पता लग पाए, ठीक है। तो बस यही अपडेट थी। बाकी आने वाले हैं जल्दी ही admission फॉर्म, जैसे ही आएंगे आपको बताएंगे। पिछली वीडियो में हमने बताया था, फिर से हम रिपीट करते हैं, जब भी admission फॉर्म या फिर एग्जामिनेशन फॉर्म आते हैं तीन दिन तक उसे नहीं भरना चाहिए, क्योंकि जितनी गलतियाँ होती हैं वो शुरू के तीन दिन में होती हैं, ठीक है। तो बस यही अपडेट थी। बाकी अगर किसी का कुछ सवाल है तो कमेंट करना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram Group की लिंक है, उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जितनी भी छोटी मोटी अपडेट आती है सब वहीं पे आपको इन्फॉर्म किया जाता है, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। बाकी कोई सवाल हो तो कमेंट करें।